Vivian Dsena का लगातार सिद्धार्थ शुक्ला से कंपैरिजन किया जा रहा था। कुछ फोटोज भी वायरल हो रही थी जब दोनों साथ में काम कर रहे थे और मतलब ये स्ट्रांगली लोग कह रहे थे कि हमें एक झलक जो है वो सिद्धार्थ शुक्ला की विवियन डिसेना में देखने को मिल रही है। लेकिन उसकी वजह से ही बहुत सारी जो है फाइट्स भी हो रही थी फैंस के बीच में। यहाँ विवियन के फैंस भिड़ रहे थे, सिद्धार्थ शुक्ला के फैंस भी भिड़ रहे थे, कुछ लोग आपत्ति जता रहे थे इस कंपैरिजन पर। अब फाइनली जो है विवियन डिसेना की वाइफ ने इन चीजों पर रिएक्ट किया है। चलिए बात करते हैं उन्होंने क्या कहा है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं aditi sharma. तो दोस्तों, विवियन डिसेना की वाइफ का कहना है कि वो रिक्वेस्ट करना चाहती है विवियन डिसेना के सभी फैंस से, जो न्यूट्रल सपोर्टर्स हैं उनसे और जो उनके फॉलोअर्स हैं उनसे, कि उनको कंपेयर करना बंद कर दीजिए, इन दोनों को कंपेयर करना बंद कर दीजिए। उन दोनों ने अपनी जर्नी एक किस्म से ऑलमोस्ट साथ ही शुरू की थी और दोनों के बीच में हमेशा एक हेल्दी कंपटीशन रहा। दोनों ने कभी भी एक दूसरे के बारे में कोई बैड वर्ड्स नहीं कहे और ना ही वो कभी किसी तरीके के कॉन्फ्लिक्ट और आर्ग्यूमेंट में पड़े एक दूसरे के साथ। इनफैक्ट वो दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त थे और वो दोनों एक स्पेशल बॉन्ड शेयर करते थे। यहाँ पे आ, उनका कहना है कि दोनों का ही एक बहुत ही अच्छा करियर ग्राफ रहा है, उन्होंने दोनों ने ही हिट शोज दिए हैं और अगर दोनों के बीच में थोड़ी सी सिमिलैरिटी भी है तो जो है मतलब आपको कंपेयर नहीं करना चाहिए उस चीज को भी। यहाँ पे उनका कहना है कि let's give peace to the one who isn't among us now and respect. वही उनका कहना है कि जो पर्सन हमारे बीच में नहीं है, कम से कम आप उनके लिए थोड़ी सी शांति बनाए रखिए, एक रिस्पेक्ट बनाए रखिए और यहाँ पे इस तरीके की चीजें ना की जाए। जो भी जो घर के अंदर है आप फिलहाल उसके लिए भी बेस्ट जो है सोचिए, उसके लिए भी शांति बनाए रखिए। और एक तो भाई इस दुनिया में है ही नहीं, तो इस तरीके के जो है कंपैरिजन ना किए जाए। आप मीनिंगलेस फाइट्स में ना पड़े, क्योंकि फैंस आपस में भिड़ रहे थे और अपना जो है एफर्ट, प्यार, अगर आप टाइम दे ही रहे हैं, इन चीज़ों को डाल ही रहे हैं, एफर्ट्स डाल ही रहे हैं, तो भाई दोनों को प्यार देने में एफर्ट्स डालिए और यही कामना कीजिए कि भाई जो जो भी जहां जहां भी है वो ठीक रहे। तो यहाँ पे देखा जाए तो भाई उनका कहना ठीक है, क्योंकि फैंस के बीच में एक अलग ही वॉर शुरू हो जाता है जो कि अच्छा नहीं है। आप सभी को क्या कुछ है इस बारे में कहना कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।